सब्सक्राइब करिए डॉक्टर अनुराधा इनके Anuradha's Advanced Ayurveda चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं वैद्या AnuradhaSardey. खूबसूरत बाल हम सब चाहते हैं, उसके लिए हम क्या करें आज हम ये जानेंगे।
हमारी तबीयत अच्छी रहे इसलिए, हम स्ट्रांग बने इसलिए, हमारे बाल स्ट्रांग बने इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है हमारा डाइट। हमारा डाइट प्रॉपर रखना ये हमें बहुत ज़रूरी है। बालों को खूबसूरत बनाने के लिए क्या करें ये मैंने बताया है, और बालों को स्ट्रांग बनाने के लिए हमें क्या खाना चाहिए ये मैंने मेरे वीडियोस में बताया है। आज मैं बालों को स्ट्रांग बनाने वाली कुछ और चीज़ें बता रही हूँ। हमारे बाल स्ट्रांग हो इसलिए हमारा अस्थिधातु स्ट्रांग होना ज़रूरी है, और हमारे हमारे बाल काले रहे इसलिए हमारा पित्तदोष नॉर्मल रहना ज़रूरी है। इसलिए ज़रूरी क्या है ये आज हम जानेंगे। सकस और परिपूर्ण आहार। हमें और हमारे बालों को स्ट्रांग बनाने के लिए हमें हर दिन पौष्टिक और अच्छा आहार लेना चाहिए। सिर्फ सब्जी रोटी खाना या सिर्फ जो अच्छा लगे वही खाना, इससे हमें पूरी तरह से पोषण नहीं मिलता। बहुत से लोग हरी पत्ते वाली सब्जियां नहीं खाते, बहुत से लोग जो सब्जी उन्हें पसंद है वही खाते हैं, और कुछ लोग दाल बिल्कुल नहीं खाते। इससे हमें पूरी तरह न्यूट्रिशन नहीं मिलता और हेयर रूट्स कमज़ोर होते हैं और फिर हेयर फॉल होने लगता है। इसलिए आहार कैसे ले ये वीडियोस मेरे ज़रूर देखें। ये सभी चीज़ें खाने से हमारे बाल स्ट्रांग बनेंगे। मूंग और मूंग दाल। मूंग ये हमें अच्छा न्यूट्रिशन देते हैं और मूंग ये अच्छे पित्त शामक भी है, इसलिए हमें हमारे डाइट में रोज़ मूंग और मूंग दाल लेनी चाहिए। और ये मूंग दाल छिलके वाली ले तो और भी अच्छा है, इससे बालों को अच्छा पोषण मिलेगा और पित्त शमन होने से बाल काले भी रहेंगे। उड़द और उड़द दाल। उड़द और उड़द दाल ये बहुत पौष्टिक है और उसमें भी छिलके वाली उड़द दाल ये बहुत पौष्टिक है। इसे खाने से हम स्ट्रांग बनते हैं और हेयर रूट्स भी स्ट्रांग बनते हैं। ठंड के दिनों में तो स्पेशली उड़द दाल खानी चाहिए और उड़द भी खाने चाहिए। इसके और गुण मैंने हेमंत ऋतुचर्या में बताए हैं। हेयर रूट्स स्ट्रांग बनाने के लिए और बालों का झड़ना रोकने के लिए आहार में स्पेशली उड़द दाल का समावेश करें।
चावल। चावल हमारे डेली डाइट में बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन अगर हम पॉलिश राइस यूज़ करते हैं तो उनसे हमें कम पोषण मिलता है। इसलिए जिनके बाल बहुत झड़ते हैं वो पॉलिश राइस का इस्तेमाल ना करें और डाइट में अनपॉलिश राइस का यूज़ करें, जिससे उनके बाल स्ट्रॉन्ग बनेंगे और हेयर रूट्स स्ट्रॉन्ग बनने में मदद होगी। गुड़। गुड़ ये मधुर रस का है, इसलिए हमें पोषण देता है और बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है। इसके और गुण मेरे वीडियो में ज़रूर देखें। और डेली डाइट में शक्कर के साथ साथ थोड़ा गुड़ रोज़ इस्तेमाल ज़रूर करें और बालों को स्ट्रॉन्ग बनाएं।
इस तरह केयर करने से हमारे बाल ज़रूर खूबसूरत बनेंगे। Thank you.